Hello friends, this is Nazar Abbas और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel N S C A D centre. आज हम बात करने जा रहे हैं AutoCAD सॉफ्टवेयर पर और ये हमारी AutoCAD की फर्स्ट CLASS है जिसमें हम कुछ बेसिक कमांड्स के बारे में बात करेंगे और आपको AutoCAD के बारे में बताएंगे। AutoCAD एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो इंजीनियरिंग की मैक्सिमम फील्ड्स में यूज़ होता है और इसको इंजीनियरिंग में टू डी और थ्री डी ड्राइंग्स बनाने के लिए यूज़ किया जाता है। AutoCAD ऑटोडेस्क कंपनी का डेवलप किया हुआ सॉफ्टवेयर है। ये उन्नीस सौ बयासी में सबसे पहले डेवलप हुआ था। उसके बाद उन्नीस सौ अट्ठासी में ये इंडिया में आया था। इंडिया में इसकी आर टेन सीरीज़ लॉन्च हुई थी और सबसे पहली जो सीरीज़ थी इसकी वो आर वन के नाम से थी। आर वन से आर फोर्टीन तक ये AutoCAD की सीरीज़ आई थी। उसके बाद टू टू थाउजेंड AutoCAD आया था। ऑटोडेस्क एक साल पहले ही नेक्स्ट ईयर के नाम से अपना AutoCAD अपलोड करता है। अगर आप लोगों को फ्री में AutoCAD डाउनलोड करना है और अपने सिस्टम में इंस्टॉल करना है तो आप ऑटोडेस्क की वेबसाइट पे जाके स्टूडेंट वर्जन डाउनलोड कर सकते हैं। उसमें आप अपनी मेल आईडी और अपना नाम और अपने यूनिवर्सिटी का नाम और अपने कोर्स का नाम फिल कर कर फॉर्म में रजिस्ट्रेशन करते हैं और उसके बाद आपको थ्री इयर्स के लिए एक क्रैक वर्जन थ्री ईयर के लिए डाउनलोड हो जाता है। उसको आप अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर सकते हैं। तो आइए हम बात करते हैं AutoCAD की। तो ये हमारे पास जो AutoCAD है अभी काफ़ी पुराना AutoCAD है जिसको हम अपने सिस्टम पे यूज़ कर रहे हैं, रेगुलर इसी पे काम करते हैं। ये हमारा टू थाउजेंड थर्टीन है। थोड़ा सा टू थाउजेंड ट्वेंटी और टू थाउजेंड ट्वेंटी वन जो आया है वो थोड़ा सा हैवी सॉफ्टवेयर है, तो इसलिए अभी मैंने अपने सिस्टम में अपलोड नहीं किया है। आप चाहें तो उसे कर सकते हैं, COMMAND में ज़्यादा फ़र्क नहीं है। लेकिन अगर आप स्टार्टिंग कर रहे हैं AutoCAD की और सीखना शुरू कर रहे हैं, अभी फ्रेशर हैं, तो आपको ओल्ड वर्जन पे काम करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो अभी हम AutoCAD की बात कर रहे हैं। ये हमारा AutoCAD का जो पेज है ये ओपन हो गया है और जो ये हमारे सामने एक प्लस का साइन दिखाई दे रहा है इसे हम क्रॉस हेयर बोलते हैं। इस क्रॉस हेयर को आप बड़ा कर सकते हैं, छोटा कर सकते हैं और फुल स्क्रीन पर भी बड़ा कर सकते हैं हंड्रेड परसेंट। तो उसके लिए आपको ऑप्शन में जाना होगा, ओ पी एंटर करेंगे आप तो एक पेज ओपन होगा ऑप्शन, उसमें डिस्प्ले पे आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पे ऑटोमेटिक क्लिक है।
यहाँ पे क्रॉस हेयर है, अगर आप इसे टेन करेंगे तो क्रॉस हेयर मेरा इधर देखेंगे तो अप्लाई ओके, थोड़ा और छोटा हो गया है। अब इसे मैं दोबारा से ट्वेंटी फाइव था पहले, अब इसे मैं थर्टी फाइव करता हूँ तो आपको डिफरेंस दिखाई देगा, ये थोड़ा बड़ा हो गया है। अगर आप अभी सीखना स्टार्ट कर रहे हैं तो आप इसे थोड़ा छोटा ही रखेंगे, ठीक है। और हम कुछ सेटिंग बताएंगे आगे, लेकिन वो सेटिंग विदाउट COMMAND, मतलब कोई COMMAND दी नहीं है हमने, कोई LINE नहीं बनाई है, कोई शेप नहीं बनाया, उसके बगैर बताएंगे तो आपको डिफरेंस पता नहीं चलेगा। तो सबसे पहले हम एक LINE ड्रा कर लेते हैं। हम एक LINE ड्रा करने के लिए हमें जो है एल एंटर, LINE COMMAND की ये शॉर्टकट की है। एल जब एंटर करेंगे आपको दिख भी रहा है, एल से जितनी कमांड्स हैं अगर आपको यूज़ करनी है इस तरीके से आ रही हैं, आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से दिख रही हैं, ठीक है। सारी कमांड्स दिख रही हैं, ले ऑफ, ले ऑन, लेयर, सब COMMAND दिख रही हैं जो हम आगे की क्लासेस में बताएंगे। एल एंटर जब आप करते हैं तो ये पूछता है फर्स्ट पॉइंट, फर्स्ट पॉइंट हम इधर क्लिक करते हैं, ये हमारी LINE जो है इंक्लाइंड जा रही है डायगोनली। इसको स्ट्रेट करने के लिए आप एफ एट का यूज़ कर सकते हैं या ऑर्थो मोड को ऑन कर सकते हैं। ये LINE जा रही है, इसमें डिस्टेंस पूछता है तो हम अभी टू थाउजेंड एम एम, दो मीटर, हम दो बार एंटर करेंगे LINE की डिस्टेंस देने के बाद। ये you C S जो है थोड़ा आगे पीछे हो रहा है, इसकी भी सेटिंग बता देते हैं आपको। इस पर क्लिक करके राइट क्लिक you C S, ये अपने इधर सेट हो गया है। अभी ये जो LINE आई है ये दो मीटर की है। अगर इस LINE को आपको DIMENSION देकर देखना है तो डी एल I, dimension की एक शॉर्टकट की है डी एल I, ये आप देख सकते हैं D L I. Click on first point and click on second point, जहाँ तक आपको DIMENSION लेनी है। अभी आपको DIMENSION बिल्कुल भी दिखाई नहीं दे रही है, उसके एरो दिखाई नहीं दे रहे हैं। उसके लिए हम सेटिंग में जाते हैं, DIMENSION सेटिंग में, उसके लिए हम डी एंटर करते हैं। अभी हम DIMENSION सेटिंग करेंगे तो आपको पता चल जाएगा, और उसके लिए हम अपनी एक न्यू DIMENSION स्टाइल बनाते हैं। किसी भी नाम से आप बना सकते हैं। हम जो है अभी यहाँ पर कम्प्लीटली हंड्रेड हंड्रेड फिल कर रहे हैं, जिसको आपको याद रखने में इजी हो। जो चीज़ बड़ी होगी हमारी हम आपको दिखा देंगे, उधर से हम फिर इसे चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर हम अभी एक पॉइंट रख रहे हैं। आप देख रहे हैं ये टेक्स्ट जो है दोनों एरो के बीच में आ रहा है। हम इसे ऊपर करना चाहते हैं अगर, तो यहाँ से टेक्स्ट में जाके अबव कर सकते हैं। यहाँ थोड़ा अलाइनमेंट इस तरीके से है, ये इस तरीके से है, यहाँ पे DIMENSION के अलाइन हो गया है।
और यहाँ पे टेक्स्ट के और इस LINE के बीच में कुछ गैप देना है तो आप दे सकते हैं। और अभी हम इतनी ही सेटिंग करेंगे और आगे की सेटिंग, इसकी और भी सेटिंग है, बाद में बताएंगे। ये हमारी जो DIMENSION थी ये डिफ़ॉल्ट सेटिंग वाले में थी। अब हम न्यू DIMENSION ले रहे हैं। इधर आपको दिख रहा है इस तरीके से टू थाउजेंड आ गया है। टेक्स्ट थोड़ा बड़ा आ रहा है, एरो थोड़ा ठीक है, अगर आपको बड़ा लग रहा है तो आप छोटा कर सकते हैं। एरो कितना रखना है, DIMENSION कितनी रखनी है, टेक्स्ट की हाइट कितनी रखनी है, इसको स्केल सेटिंग बोलते हैं, वो हम आने वाली क्लासेस में किसी भी CLASS में बता देंगे आपको, ठीक है। तो अभी हम ये टेक्स्ट की हाइट को थोड़ा छोटा करते हैं। तो हम जाएंगे, डी एंटर करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे और मॉडिफाई करेंगे। तो टेक्स्ट में हम इसे टू हंड्रेड कर सकते हैं और हमारा एरो जो था उसे हम वन ट्वेंटी फाइव या हंड्रेड कर सकते हैं, कोई उसमें प्रॉब्लम नहीं है। आप दोबारा भी जाके मॉडिफाई कर सकते हैं, बार बार चेंज कर सकते हैं। ये हमारी टू थाउजेंड की एक LINE बन गई है। अब हमें इसके इस पॉइंट से नीचे की तरफ एक LINE बनाना है तो एल एंटर करेंगे, इसके एंड पॉइंट से क्लिक करेंगे, थ्री थाउजेंड एंटर, दो बार एंटर किया हमने तो ये हमारी DIMENSION थ्री थाउजेंड आ गई। हम चेक करते रहेंगे, L enter two thousand double enter, तो हमारी COMMAND भी छूट जाती है। एल एंटर, इस पॉइंट से इस पॉइंट तक अब क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक थ्री थाउजेंड किया। ये हमने RECTANGLE जो बनाया है, ये हमने RECTANGLE LINE COMMAND से बनाया है। इसको हम सिंपली अगर इस तरीके से RECTANGLE बनाना है तो हम सिंपली RECTANGLE बना सकते हैं। उसके लिए जो हमारी COMMAND होती है आर ई सी, वो आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे R E C rectangle. Enter करेंगे, किसी भी फर्स्ट पॉइंट क्लिक करेंगे और शिफ्ट के साथ एट the rate करेंगे टू थाउजेंड और यहाँ बाई जो एंगल वाला साइन है आपका और थ्री थाउजेंड और एंटर करेंगे तो ये आपका एक RECTANGL बनेगा जो इस तरीके से ज्वाइन होगा। इसको DIMENSION करेंगे हम, ये थ्री थाउजेंड आएगा। और ये अभी हमारी तीन COMMAND हुई हैं, DIMENSION COMMAND हुई है और हमारी LINE COMMAND हुई है। अभी हम इसके आगे जो COMMAND बताने जा रहे हैं वो ERASE COMMAND है। अगर हमें किसी चीज़ को डिलीट करना है तो जनरली आप डिलीट दबाएंगे, लेकिन इसमें ई एंटर का यूज़ आप करते हैं। ई एंटर से आपको जिस चीज़ को हटाना है उस पर क्लिक करके एंटर करेंगे, ई एंटर करेंगे, ऑब्जेक्ट पे क्लिक करेंगे और एंटर करेंगे, ई एंटर करेंगे, ऑब्जेक्ट पे क्लिक करेंगे, एंटर करेंगे, ये आपका हट जाएगा।
ये हमारी थी फोर्थ COMMAND. अब हम फिफ्थ COMMAND बताने जा रहे हैं आपको, जो ऑफसेट COMMAND है। अगर हमें ये जो आपको LINE दिखाई दे रहा है, इस LINE का ऑफसेट, इसके पैरेलल एक LINE और बनानी है अंदर की साइड में, तो ओ एंटर करेंगे टू हंड्रेड या जो आपका ऑफसेट होगा वो एंटर करेंगे और अंदर की तरफ क्लिक करेंगे, ऐसे ही ये क्लिक करेंगे। ये हमारे चारों ऑफसेट लग गए हैं। अब हम दोबारा से इस COMMAND को रिपीट करके दिखा रहे हैं आपको। ओ एंटर करेंगे आप, ओ एंटर करने के बाद डिस्टेंस देंगे और ऑब्जेक्ट पे क्लिक करेंगे, जिसका ऑब्जेक्ट जो है जिसको ऑफसेट करना है, जिस साइड में ऑफसेट करना है उस साइड में क्लिक करेंगे, click on object, click inside, इस तरीके से आप ऑफसेट करेंगे। ठीक है, उसके बाद आपके आपको ट्रिम भी कर सकते हैं आप, एक COMMAND ट्रिम है इसमें और एक COMMAND फिलेट है। तो अगर आप एफ एंटर करते हैं, इस LINE पे क्लिक करते हैं और इस LINE पे क्लिक करते हैं तो ये फिलेट हो जाता है। एफ एंटर, यहाँ पे क्लिक। ठीक है, ये हमारा एक RECTANGL बना है, उसके अंदर एक बाउंड्री LINE बनाई है हमने ऑफसेट देकर टू हंड्रेड की। अभी हम जो COMMAND थी हमारी, ठीक है, ये हमारा जो था ये कॉर्नर हमने फिलेट किए थे। अगर ये कॉर्नर हमें रेडियस के साथ फिलेट करने हैं तो हम एफ एंटर करेंगे, आर एंटर करेंगे, जितना हमें रेडियस देना है इसमें उतना हम रेडियस फिल करेंगे और इसको करके देखें तो ये हमारा आएगा। F enter, R enter, radius size ये आ जाएगा इस तरीके से। तो ये हमारी फिलेट COMMAND थी। ठीक है, कंट्रोल जेड से आप अपने प्लान को वापस उसी भी हम सिंपली फिलेट कर रहे हैं। सिंपली फिलेट करने के लिए वापस से आप एफ एंटर करेंगे, आर एंटर करेंगे और ज़ीरो एंटर करेंगे। अभी हमने आपको RECTANGL बताया था, अब इक्वल RECTANGL के लिए आप क्या करेंगे, स्क्वायर बोलेंगे आप उसे, R E C R E C enter, click first point, shift at the rate three thousand by three thousand. ये तीन हज़ार बाई तीन हज़ार एम एम का एक हमने स्क्वायर बनाया है।
ये हमारा स्क्वायर आ गया। आप RECTANGLE देना चाहेंगे तो उसमें DIMENSION में आपको चेंजेस करने होंगे। नेक्स्ट जो है हमारा CIRCLE है। CIRCLE ड्रा करने के लिए हम सी एंटर करेंगे, C enter, click first point, और अगर आप ऐसे ही क्लिक कर देंगे तो विदाउट किसी DIMENSION जो आपको पता नहीं होगी उसका बन जाएगा। अगर आपको DIMENSION के साथ बनाना है तो क्लिक फर्स्ट पॉइंट, अगर आपको डायामीटर देना है तो डी एंटर करेंगे, इधर नीचे आपको दिखाई दे रहा है डायामीटर, और रेडियस देना है तो आर एंटर करेंगे। अब जो देना चाहते हैं आप वो आप दे सकते हैं, डी एंटर और फाइव थाउजेंड। ये हमारा एक CIRCLE बन गया है, ठीक है। तो अभी हमारा RECTANGL, CIRCLE, LINE, ERASE और DIMENSION सेटिंग इस CLASS में हमारा इतना है। और सेकंड आने वाली CLASS में हम इससे आगे की COMMAND बताएंगे और आपको एक प्लान बनाना बताएंगे जिसमें हम एक पूरा architecture plan two B H K का बना सकते हैं।